परडामपुर जनपत के जिला मेमोरियल चिकिसालय का ताज़ा मामला है जहां पर इलास के दोरान यूवक के मौत हो गए परिजनों ने डॉक्टर पर लापर वाही का आरोप लगाया है परिजन व्रतक की पतनी दुर्गिश नंदिनी ने बताया कि करीब एक सबताहा पहले हम जिला मेमोरियल चिकिसालय में अपने पती को इमरजेंसी बाड लाई थी पानी में भीग जाने के कारण इनको तेज बुखार था जिसको दिखाने के लिए इमरजेंसी बाड पहुँची जहां पर डॉक्टर मेरे पती डुरुद्र मिश्रा को डॉक्टर रमिश पांडे ने अपने अंडर में इलाज करने के लिए बाड में भरती कर लिया जिसको केबल, ग्लुकोज और थोड़ा बहुत इंजेक्शन देते रहे और जाच लिखी गई वह भी बहार के पैथलोजी की जाच लिखी गई जबकि हॉस्पिटल में सारी जाच की सुवदा उपलब्द है यहां से ना लिखते हुए बहार के पैथलोजी से जाच कराई ग और मेरे पती की बेती राज से तवियत काफी जादा बिगड़ गई और सुबह आट बजे के पास दम तोड़ दिये जिसकी शिकायत थाना नगर कोतवाली में की गई है एक प्रक्रन आज प्रकाश में आए जिसमें जिला मेमोरियल अस्पताल में एक व्यक्ति की खाइलाज चल रहा था पिछले एक हफ्ते से और इस इलाज के दरानी उसकी बित्तिय हो गई है जिलाज मेमोरियल अस्कताल के द्वारा एक थाना कोतवाली नगर पे मेमो प्राक्त हुआ पोस्टम कराने के लिए तो उसमें पोस्टमाटम की कारवाई की जा रही है और पोस्टमाटम रिपोर्ट में और जो उनके परिवारी जन के तरफ से जो भी प्रातनापत राता है उस यो बस कुछ नई बसे बूलाप बाधिसे पहले कुछ नहीं मतलब दसे यरूब। उसके बुखार आगया उनको जटके आने लगे इसकी मतलब की तव्यत कराब हो गया अच्छा अच्छा अजाच में काते हैं कि वो जाच में कुछ नहीं मतलब कि उसकी तौन करवा दीजिये तो कहें अभी हमारा यहां का मतलब खराब है अरे मसीन खराब है तो बाहर मतलब बाहर आप करवा लिजे मैं पैथरलोजी को बुला दूँगा आप मतलब बाहर असीस एक असीस पैथरलोजी है वो मतलब कहें कि मतलब आप बाहर करवा लिजे पूरी रूटीन जाज करवा लिजे दाक्तर ने कहा कि रूटीन जाज करवा पूरा बाहर बाहर ही करवा लिजिए देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर